नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पर सभी लड़कियों के लिए, सभी महिलाओं के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। जी हाँ साथियों, अगर आप सीआरपीएफ में जाना चाहती हैं, इंडियन पैरामिलिट्री फोर्सेस को ज्वाइन करना चाहती हैं और अपने देश की सेवा करना चाहती हैं, तो यहाँ पर आप सभी के लिए सीआरपीएफ मौका दे रही है कि आप सीआरपीएफ को ज्वाइन करिए और अपने देश की सेवा करने का मौका पाइए। तो यहाँ पर इसकी जो ऑनलाइन फॉर्म भरने की स्टार्टिंग डेट है वो 27 मार्च से स्टार्ट हो चुके हैं इसके फॉर्म। तो सीआरपीएफ के जो फॉर्म है वो 27 मार्च 2023 से स्टार्ट हैं और सीआरपीएफ के फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो है आपकी 25 अप्रैल। तो 25 अप्रैल से पहले पहले आप इसके फॉर्म को भर दीजिए। और दोस्तों इसके फॉर्म को भरने के बाद सबसे पहले आपका होगा यहाँ पर कंप्यूटर आधारित टेस्ट। आपके जो कंप्यूटर आधारित टेस्ट होगा वहाँ पर इसका एडमिट कार्ड लिखा हुआ है कि यहाँ पर आपका जो एडमिट कार्ड है वो डेट किस डेट से किस डेट के बीच आएगा और इसकी जो एग्ज़ाम की डेट है वो भी दे रखी है। यहाँ पर 1 जुलाई से 13 जुलाई के बीच आपका एग्ज़ाम करवा लिया जाएगा सीआरपीएफ का और उसके बाद आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो सीआरपीएफ के जो फॉर्म है वो यहाँ पर ओपन है। अगर आप सीआरपीएफ में जाना चाहती हैं तो आपके लिए बहुत बड़ा यहाँ पर मौका है। तो यहाँ पर मेल और फीमेल की वैकेंसीज आई हैं। यहाँ पर फीमेल की जो वैकेंसीज हैं वो 107 हैं और मेल की यहाँ पर इक्यानवे सौ पाँच हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर मेल और फीमेल की वैकेंसीज दी हुई हैं। यहाँ पर कैटेगरी वाइज और स्टेट वाइज वैकेंसीज को डिवाइड किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस स्टेट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं और यहाँ पर किसको कितना रिलैक्सेशन दिया गया है। यहाँ पर सभी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर एज लिमिट जो है वो अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड है। तो यहाँ पर जो जितने भी जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनकी जो एज लिमिट है वो 18 से 23 साल है और यहाँ पर जितने भी ओबीसी और एससी एसटी कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर छूट दी गई है। ओबीसी को 3 साल की और एससी एसटी को 5 साल की छूट दी गई है। तो ओबीसी वाले जो हैं वो 18 से 26 साल के बीच अपने फॉर्म को भर सकते हैं और जितने भी यहाँ पर एससी और एसटी कैंडिडेट हैं वो 18 से 28 साल के बीच अपने फॉर्म को फिल यहाँ पर कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आपकी एज लिमिट रखी गई है जितने भी मेल और फीमेल कैंडिडेट हैं। तो यहाँ पर एज लिमिट में भी आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। तो इस तरीके से यहाँ पर मेन मेन चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर शैक्षिक योग्यता की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ टेंथ पास की वैकेंसीज भी हैं और यहाँ पर टेंथ के पास अगर आपने कोई डिप्लोमा का रखा है तो उसकी भी वैकेंसी यहाँ पर दी हुई है। तो अगर आपने खाली टेंथ पास कर रखा है तो आप इसके अलग-अलग ट्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत यहाँ पर आपको नहीं होगी। जब इसका फॉर्म आप भरने जाओगे तो वहाँ पर आपको पता चल जाएगा जो टेंथ पास की वैकेंसीज हैं उनके लिए कौन-कौन सी पोस्ट आपको दी जाएंगी। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं आवेदन शुल्क की, तो 100 रुपये आपके लगने वाले हैं। तो यहाँ पर कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी, लेकिन जो 100 रुपये हैं वो गर्ल्स के नहीं हैं, ओनली बॉयज़ के हैं। तो फीमेल कैंडिडेट को कोई भी फीस यहाँ पर नहीं देनी। तो दोस्तों यहाँ पर ये सभी चीज़ें आपको पता चल गई होंगी। और दोस्तों यहाँ पर जो आपका सिलेबस रहेगा उसमें 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 नंबर के आपके क्वेश्चन होंगे और यहाँ पर 25-25 क्वेश्चन 25-25 नंबर के ही दिए हुए होंगे।
यहाँ पर आपके जो है रीजनिंग से 25 क्वेश्चन आएंगे, जीके से भी 25, मैथ से भी 25 और हिंदी और इंग्लिश से भी 25 आएंगे। दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा 100 क्वेश्चंस को करने के लिए। और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी रखी गई है, जीरो पॉइंट दो पाँच नंबर आपके काट लिए जाएंगे अगर आप एक क्वेश्चन को गलत करते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर शारीरिक मानक जांच में यहाँ पर आपकी जो हाइट है वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए फीमेल कैंडिडेट की, और मेल कैंडिडेट की 170 होनी चाहिए। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपका जो फॉर्म है वो ओपन है। अगर आपने इसके फॉर्म को अभी तक नहीं भरा है तो इसके फॉर्म को आप जल्दी से भर दीजिए। और यहाँ पर सीआरपीएफ में सभी महिलाओं का जो फिजिकल है वो कैसे होगा, फिजिकल में क्या-क्या करवाया जाएगा, इसके रिटन एग्जाम की तैयारी आप कैसे कर सकते हैं, किस सब्जेक्ट से किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आते हैं, इसकी तैयारी आप कैसे करें, घर बैठे कैसे करें, और इसके ट्रेड टेस्ट में आपको कौन-कौन से क्वेश्चन वहाँ पर पूछे जाएंगे, कैसे इसका ट्रेड टेस्ट होगा, इन सभी की वीडियोस हम अपने चैनल पर सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाएंगे। एक एक करके हम सभी वीडियोस अपने चैनल पर बनाने वाले हैं, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कोई भी दिक्कत या डाउट हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये जानकारी आपको कैसी लगी, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।